तो आइए दोस्तों सीख लेते हैं MS Excel के कुछ इंटरेस्टिंग शॉर्टकट की जो आप यूज़ कर सकते हैं ए से लेकर Z तक बाय यूजिंग अ कंट्रोल की। तो आइए स्टेप बाय स्टेप सीख लेते हैं, साथ में इसको नोट डाउन भी कर लेना ताकि आप भूल ना जाएं। तो सबसे पहले जो फर्स्ट शॉर्टकट की होती है वो होती है आपकी Ctrl A. अब जैसे कि Ctrl A use होती है सिलेक्ट ऑल के लिए, तो जैसे कि हमारे पास अगर ये वाला डाटा है और अगर आपने डाटा डाटा सिलेक्ट करना है तो जस्ट आप डाटा के बीच में कहीं पे भी क्लिक करिए, Ctrl A का प्रेस करिए तो आप देखेंगे आपका पूरा डाटा यहाँ पे सिलेक्ट हो गया। और अगर आपने पूरी शीट सिलेक्ट करनी है तो जस्ट डाटा के बाहर क्लिक करिए और Ctrl A बटन प्रेस करिए तो आपकी पूरी शीट सिलेक्ट हो जाएगी। तो आइए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट शॉर्टकट की जो कि है कंट्रोल बी। ये तो बहुत आसान है, अगर आपने किसी भी टेक्स्ट को बोल्ड करना है तो जस्ट आप उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करिए और कंट्रोल बी बटन प्रेस करिए तो वाला टेक्स्ट आपका बोल्ड हो जाएगा। अब नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल सी। ये भी बहुत आसान है। अब जैसे कंट्रोल सी यूज़ होता है कॉपी के लिए, तो अगर आपने कोई भी डाटा कॉपी करना है तो जस्ट आप सिलेक्ट करिए वाला डाटा, कंट्रोल सी प्रेस करिए तो आपके सामने ये वाली डांसिंग लाइन आ जाएगी और जस्ट क्लिक करिए जहाँ पे भी पेस्ट करना है तो कंट्रोल वी बटन प्रेस करके आप पेस्ट कर सकते हैं। तो मैंने दोनों शॉर्टकट की बता दी, कंट्रोल सी और कंट्रोल we, जो कि यूज होती है आपकी कॉपी और पेस्ट के लिए। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की जो कि होती है आपकी control plus D. Control plus D क्या होता है कि ये वाली शॉर्टकट की बहुत ही यूज होती है अगर आपने डाटा एंट्री का काम कर रहे हैं। अब जैसे कि सपोज करिए आपने ये वाला ट्वेल्व हमने नंबर लिखा है, अब ये ट्वेल्व नंबर हम नीचे तक यहाँ तक फिल करना चाहते हैं, तो या तो आप इसको कॉपी पेस्ट करिए या सिंपली आप जस्ट रेंज को सिलेक्ट कर लीजिए और कंट्रोल डी बटन प्रेस कर लीजिए, तो जो डाउनवर्ड डायरेक्शन में आपका सारा data same as it is यहाँ पे फिल हो जाएगा। तो आपने डी से ध्यान रखने कि अगर आपने डाउनवर्ड डायरेक्शन में सेम कंटेंट यहाँ पे पेस्ट करना है नीचे की तरफ तो आप कंट्रोल डी की मदद से पेस्ट कर सकते हैं। वैसे अगर आपने राइटवर्ड डायरेक्शन में पेस्ट करना है मतलब इस साइड, तो जस्ट आप अपने डाटा की रेंज को यहाँ पे सिलेक्ट करिए और कंट्रोल आर बटन प्रेस करिए, तो राइट हैंड साइड फिल करने के लिए आप प्रेस करिए कंट्रोल आर और डाउनवर्ड डायरेक्शन फिल करने के लिए प्रेस करिए कंट्रोल डी।
अभी तो दोस्तों हमने सीखी यहाँ पे MS Excel की कुछ शॉर्टकट कीज़। अभी तो Z तक सारी शॉर्टकट कीज़ सीखनी बाकी हैं जो आपके काफ़ी काम आएगी अगर आप एक MS Excel user हैं। तो दोस्तों पूरी वीडियो ज़रूर देखना क्योंकि वीडियो होने वाली है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव। तो नमस्कार दोस्तों, मैं ritesh आप सबका स्वागत करता हूँ क्रिएटिव लर्निंग के चैनल में। और दोस्तों अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स जानना चाहते हैं तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे चैनल से रिलेटेड लेटेस्ट नोटिफिकेशन रेगुलरली मिलती रहे। और साथ ही में दोस्तों अगर आप सीखना चाहते हैं कंप्यूटर और भी डिटेल में तो आप हमारे कंप्यूटर के ऑनलाइन कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। तो जस्ट हमारी वेबसाइट पर जाइए जो कि है W W W dot creative learning by ritesh dot in. Link दिया नीचे डिस्क्रिप्शन में। सारे कोर्सेज बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में अवेलेबल है। तो आइए दोस्तों जान लेते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की के बारे में।
तो आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो कि होता है आपका control plus E. Control plus E का यूज होता है आपका फ्लैश फिल के लिए। अब जैसे कि हमने यहाँ पे लिखा है नेम और सर नेम, अगर मैं यहाँ पे दोनों नेम को कंबाइन करना चाहता हूँ, जैसे कि मैंने लिखा है आमिर और खान, मैं साथ लिखना चाहता हूँ आमिर खान, तो अगर आप मैनुअली लिखेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा, तो इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं फ्लैश फिल। तो फ्लैश फिल से क्या होगा कि जस्ट आप एक यहाँ पे सेल में टाइप करिए double A M I R K H A N, ठीक है, हमने लिखा आमिर खान। अब आपने सेम ये वाले स्टेप फॉलो करने हैं दूसरे सेल्स में भी, तो जस्ट आप अपने सेल्स को सिलेक्ट करिए और प्रेस करिए कंट्रोल ई। तो देखिए एक्सेल खुद ही एनालाइज कर लेगा आपका डाटा, और जितना भी डाटा जैसे आपने कंबाइन किया था वो सारा आपका एज इट इज आ गया। तो वैसे अगर आपने सेपरेट करना हो तो फ्लैश फिल का यूज करके अपने डाटा को सेपरेट भी कर सकते हैं, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम कंबाइन करना है तो कंबाइन भी कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की, वो होता है कंट्रोल एफ। अब कंट्रोल एफ आपको पता होगा किस लिए यूज होता है, फाइंड के लिए। मतलब अगर आपने कोई भी डाटा फाइंड करना है तो जस्ट आप अपने डाटा को यहाँ पे क्लिक करिए और प्रेस करिए कंट्रोल एफ। अब जैसे कि मैंने यहाँ पे फाइंड करना है कीबोर्ड, तो मैंने यहाँ पे लिख लिया कीबोर्ड और यहाँ पे लिख लिया फाइंड नेक्स्ट। तो आप देखेंगे यहाँ पे आपका कीबोर्ड फाइंड हो गया है। और अगर आप इसी फाइंड को रिप्लेस करना चाहते हैं किसी और चीज़ से, जैसे कि मैं रिप्लेस करना चाहता हूँ कीबोर्ड को मॉनिटर से, तो जस्ट यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा आपको रिप्लेस का, और रिप्लेस की शॉर्टकट की क्या होती है, वो होती है आपकी कंट्रोल प्लस एच। तो जस्ट मैंने क्या किया, यहाँ पे control plus H button press किया या रिप्लेस बटन पे क्लिक कर लिया और यहाँ पे कीबोर्ड आ गया। और रिप्लेस को मैं रिप्लेस करना चाहता हूँ लेट से मॉनिटर से, तो मैंने मॉनिटर लिख दिया और यहाँ पे मैंने कर दिया रिप्लेस। तो आप देखेंगे यहाँ पे कीबोर्ड की जगह मॉनिटर आ गया है। तो मैंने दो शॉर्टकट की बता दी अभी आपको, कंट्रोल एफ जो कि होता है आपका फाइंड के लिए और कंट्रोल एच जो कि होता है आपका रिप्लेस के लिए। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो कि होता है आपका control plus G. Control plus G होता है आपका गो टू के लिए और बहुत ही काम की शॉर्टकट की है। अब जैसे कि अगर आपके पास ये वाला डाटा है और इसमें आपके सामने बहुत सारी ब्लैंक रोज है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ब्लैंक रो है, ये ब्लैंक रो है, और आप इन सबको यहाँ पे डिलीट करना चाहते हैं तो वो आप कैसे करेंगे? तो उसके लिए जस्ट आप क्या करेंगे, यहाँ पे अपने डाटा को सिलेक्ट कर लीजिए, ठीक है, पूरा डाटा जहाँ से भी आप डिलीट करना चाहते हैं अपनी ब्लैंक रोज, और प्रेस करिए कंट्रोल जी, जो कि होता है आपके गोटो की विंडो ओपन हो जाती है। और नीचे जाइए यहाँ पे स्पेशल में आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। और जैसे कि मैं सिलेक्ट करना चाहता हूँ ब्लैंक रो, तो जब मैंने ब्लैंक पे क्लिक किया, वैसे यहाँ पे बहुत सारे आपको अलग अलग ऑप्शंस मिल जाएंगे जिनको आप यूज़ कर सकते हैं। तो अभी मैंने ब्लैंक रो सिलेक्ट करनी है तो मैंने ब्लैंक पे क्लिक किया और ओके प्रेस किया, तो आपके सामने ब्लैंक रोज यहाँ पे सिलेक्ट हो गई है। और इसको डिलीट करने के लिए मैं प्रेस करता हूँ यहाँ पे कंट्रोल और माइनस बटन, और यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ इंटायर रो और ओके। तो आप देखेंगे आपके डाटा से सारी ब्लैंक रोज ऑटोमेटिकली डिलीट हो गई है।
आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो कि है कंट्रोल एच, ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, जो कि होती है आपकी रिप्लेस की, जो आप यूज़ कर सकते हैं फाइंड के साथ। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो कि होता है आपका control plus I. Control plus I तो बहुत आसान है, जो कि यूज़ होता है आपका इटैलिक के लिए। मतलब अगर आपने डाटा को इटैलिक करना हो, जैसे कि मैंने ये वाला पूरा डाटा सेलेक्ट कर लिया, इसको इटैलिक करना, तो जस्ट मैं प्रेस करूंगा यहाँ पे कंट्रोल प्लस आई, तो आपका डाटा यहाँ पे इटैलिक फॉर्म में आ गया है। और वापस लाने के लिए कंट्रोल प्लस आई दोबारा प्रेस करेंगे तो आपका डाटा अगेन नॉर्मल फॉर्म में आ गया है। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो कि है control plus J. Control plus J देखिए असाइन नहीं है अभी तक कोई भी MS Excel में जो काम कर सके, तो इसलिए अब बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो कि है control plus K. Control plus K use होता है आपका हाइपरलिंक के लिए। जैसे कि अगर आपने किसी भी सेल को या किसी भी टेक्स्ट को हाइपरलिंक करना हो एक शीट के साथ या सेम शीट में दूसरी शीट के साथ, तो वो आप इजीली कर सकते हैं। तो जस्ट मैंने ये वाला सेल सेलेक्ट कर लिया क्योंकि मैंने इसको हाइपरलिंक करना, प्रेस करिए कंट्रोल के, तो आपके सामने देखिए हाइपरलिंक की विंडो ओपन हो जाएगी। और यहाँ पे प्लेस इन, इन दिस डॉक्यूमेंट कर लेता हूँ क्योंकि मैं इस जो सेल है इसको मैं किसी के साथ लिंक करना चाहता हूँ। तो जस्ट मैंने इसको सिलेक्ट किया प्लेस इन दिस डॉक्यूमेंट, और इसको मैं लिंक करना चाहता हूँ लेट से कैलकुलेट डेट ऑफ बर्थ की शीट के साथ, और ओके प्रेस किया तो आपका ये वाला सेल अब हाइपरलिंक हो गया है। अब जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा तो आपके सामने ये वाली शीट ओपन हो जाएगी। तो वैसे आप हाइपरलिंक का अलग-अलग तरीकों से यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की की तरफ। जो नेक्स्ट शॉर्टकट की वो होती है आपकी कंट्रोल प्लस एल। अब जैसे कि अगर आपने कोई डाटा लिखा है और आप इस डाटा को कन्वर्ट करना चाहते हैं टेबल्स में, तो या तो आप प्रेस कर लीजिए कंट्रोल प्लस एल और ओके प्रेस कर लीजिए, तब भी आपका डाटा यहाँ पे टेबल्स में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ से आप डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन यहाँ पे सेट कर सकते हैं अपने टेबल्स का। वैसे दोस्तों अगर आपने यहाँ पे टेबल्स में अगेन कन्वर्ट करना हो तो आप कंट्रोल प्लस टी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपने लेट से यहाँ पे अपना डाटा टेबल में कन्वर्ट करना है तो कंट्रोल टी प्रेस करिए, ओके प्रेस करिए, तो आपका देखिए डाटा टेबल्स में कन्वर्ट हो गया है। तो आप यहाँ पे टेबल्स में अगर डाटा कन्वर्ट करना हो या तो कंट्रोल एल बटन प्रेस कर लीजिए या कंट्रोल टी बटन प्रेस कर लीजिए। तो आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो कि है control plus M. Again control plus M देखिए अभी तक MS Excel में असाइन नहीं हुई है, तो हम कंट्रोल प्लस एम की मदद से कोई भी काम नहीं कर सकते। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो कि है आपकी control plus N. Control plus N तो देखिए न्यू वर्कबुक ओपन करनी है अगर, तो आप control plus N button press करिए अपने कीबोर्ड से, तो आपके सामने नई excel की विंडो ओपन हो जाएगी। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो कि है कंट्रोल प्लस ओ। मतलब अगर आपने कोई भी फाइल सेव करके रखी है excel में तो आप कंट्रोल प्लस ओ की मदद से कोई भी फाइल यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। फिलहाल मैं अभी ओपन नहीं कर रहा। और नेक्स्ट शॉर्टकट की है हमारी, जो कि कंट्रोल प्लस पी। बहुत ही आसान शॉर्टकट की, अगर आपने किसी भी डाटा का प्रिंट निकालना है तो कंट्रोल प्लस पी बटन से यहाँ पे प्रेस करके प्रिंट की कमांड यहाँ पे दे सकते हैं। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो कि होती है आपकी कंट्रोल प्लस क्यू। मतलब अगर आपने डाटा को एनालाइज करना है तो आप कंट्रोल प्लस क्यू की मदद से कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैंने ये वाला डाटा एनालाइज करना है तो जस्ट डाटा को सिलेक्ट किया, control plus Q button press किया, तो आपके सामने एनालाइज की विंडो ओपन हो जाएगी, जहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। लेट्स से मैं डुप्लीकेट फाइंड करना चाहता हूँ तो मैंने डुप्लीकेट पे क्लिक किया तो जितने भी डाटा में आपकी डुप्लीकेट वैल्यू होंगी वो हाईलाइट हो जाएंगी ऑटोमेटिकली। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो कि कंट्रोल प्लस आर, जो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। मतलब अगर आपने डाटा फिल करना है राइट हैंड साइड तो आप कंट्रोल प्लस आर का यूज़ कर सकते हैं, और डाउनवर्ड करना है तो आपको याद होगा क्या प्रेस करेंगे, कंट्रोल प्लस डी। आइए दोस्तों अब नेक्स्ट शॉर्टकट की की तरफ बढ़ते हैं, जो कि आपकी कंट्रोल प्लस एस, जो कि होता है अपने अगर आपने excel की वर्कबुक को सेव करना है। आप फाइल में जाके सेव करते हैं ना अपनी वर्कबुक, ये आप कंट्रोल प्लस एस की मदद से भी सेव कर सकते हैं। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की की तरफ, जो कि होता है आपका कंट्रोल प्लस टी। मतलब अगर आपने अपने टेक्स्ट को टेबल में कन्वर्ट करना है तो मैंने आपको पहले बताया था, या तो आप कंट्रोल प्लस एल का यूज़ कर लीजिए या कंट्रोल प्लस टी का भी यूज़ कर सकते हैं। अब नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है वह कंट्रोल प्लस यू। ये भी बहुत ही आसान सी शॉर्टकट की है। मतलब अगर आपने टेक्स्ट को अंडरलाइन करना है तो जस्ट अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट करिए और प्रेस करिए कंट्रोल यू, तो आपका देखिए जो सेल्स है जितने भी टेक्स्ट है वो आपका अंडरलाइन हो जाएगा। अब नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है आपकी कंट्रोल प्लस वी, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, जो आप यूज़ कर सकते हैं कॉपी के साथ। मतलब अगर आपने टेक्स्ट को कोई कॉपी किया कंट्रोल सी से तो आप उसको पेस्ट कर सकते हैं कंट्रोल वी से। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो कि होता है आपका कंट्रोल प्लस डब्ल्यू। मतलब अगर आपने excel की वर्कबुक को बंद करना है तो आप control plus W button press करिए तो आपसे पूछेगा कि आप excel की वर्कबुक को बंद करने से पहले सेव करना चाहते हैं या नहीं। तो अब मैं इसको सेव करूंगा या नहीं सेव करूंगा वो आपकी मर्जी। तो जस्ट इसमें अभी कैंसिल पे क्लिक करता हूं, तो अगर आपने वर्कबुक को क्लोज करना है तो कंट्रोल प्लस डब्ल्यू प्रेस कर सकते हैं। नेक्स्ट शॉर्टकट की है वो आपकी कंट्रोल प्लस एक्स। ये भी बहुत आसान शॉर्टकट की है। मतलब अगर आपने किसी भी टेक्स्ट को यहाँ से कट करना है और दूसरी जगह पेस्ट करना है तो जस्ट आप अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट करिए, कंट्रोल एक्स बटन प्रेस करिए, अगेन डांसिंग लाइन आपको आ जाएगी यहाँ पे, और जहाँ पे भी पेस्ट करना है कंट्रोल वी बटन प्रेस करिए तो वो वाला टेक्स्ट आपका यहाँ से कट होके दूसरी जगह पेस्ट हो जाएगा। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे लास्ट की टू शॉर्टकट की जो हम इकट्ठे यूज करते हैं, वो होता है आपका अंडू और रीडू, मतलब कंट्रोल प्लस वाई और कंट्रोल प्लस जेड। अंडू के लिए हम यूज करते हैं कंट्रोल प्लस जेड और रीडू के लिए हम यूज कर सकते हैं कंट्रोल प्लस वाई। मतलब अगर आपने कोई भी टेक्स्ट लिखा, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा एक वैल्यू 56 और दूसरे सेल में लिखा मैंने 95, अगर मैं यहाँ पे अंडू करूँ, ठीक है, तो मैं कंट्रोल जेड बटन प्रेस करूंगा तो देखिए आप पिछले स्टेप में चले गए, और आप वापस आप दोबारा उसी स्टेप पे जाना चाहते हैं तो control plus Y button press करिए तो वो रीडू हो जाएगा। सेम आप यहाँ से भी यूज कर सकते हैं अंडू का और रीडू का, मतलब अंडू यहाँ से होएगा और रीडू जो आपकी फॉरवर्ड एरो है यहाँ से यूज हो जाएंगी।
तो दोस्तों अगर आपको ये वाली वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी और आप excel सीखना चाहते हैं ऐसी और डिटेल में, तो आप हमारा excel का ऑनलाइन कोर्स यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि लॉन्च होकर बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में हमारी वेबसाइट पे, जो कि है creative learning by ritesh dot in, link दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो जैसे ही आप हमारी वेबसाइट पे जाएंगे आपको ये वाला कोर्स मिल जाएगा बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में। तो जस्ट आपने इसको इनरोल कर लेना है। जैसे इनरोल कर लेंगे आपको यहाँ पे सारी प्री रिकॉर्डेड वीडियोस मिल जाएंगी, जिनको आप स्टेप बाय स्टेप देख के अपनी नॉलेज को वन स्टेप फर्दर एनहांस कर सकते हैं और साथ ही में जॉब रेडी भी हो सकते हैं।
और साथ ही में दोस्तों जब आप ये वाला कोर्स कंप्लीट करेंगे आपको यहाँ पे कंप्लीशन सर्टिफिकेट भी मिलेगा जो आपको एक अच्छी जॉब पाने के लिए बहुत ही मदद करेगा। तो दोस्तों अभी कर लीजिए इस कोर्स में एनरोलमेंट, क्योंकि क्या पता कौन सी चीज़ कब काम आ जाए। तो मिलते हैं दोस्तों इस कोर्स में। Until then good bye, take care.